नमस्कार मुद्दा तो है मैं आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ ब्रजेश चोक से आज मुद्दा है निकाह चुना लेकिन बात करेंगे कठिन ओती से डगर की एक कहावत है देर आए दुरुस्ता आए लेकिन मद्द्रदेश की स्यासत में इसे थोड़ा बदल कर देखिए एमपी में देर आए दुविजाल आए वाले हाल हैं लंबे समय बाद हो रहे निकाह चुना में बीजेपी और कांग्रेश दोनों दलों में जमकर बगावत हो रह रहे हैं इसे देख पायटी ने निश्कासन की धमकी तक दे डाली कांग्रेश में बागी तेवर दिखा रहे नेता और कारकरता को सांथ करने का जिम्मा दिगवेशिंग ने समाल रखा है तो बीजेपी में तमाम नेता जुड़ गए लेकिन बगावत और बिरोत के बीच के सवाल भी खड़े हो रहे हैं आखिर बगावत से किसका फायदा होगा और पायटियां इस बगावत को रोक पाएंगी या इसका असर अगले विधानसवा चुना पर भी पड़ेगा तो कितनी कठेने ने निकाय की ये डगर इस पर करेंगे चर्चा लेकिन पहले देखिए ए कि दो हजार तेएस में जीत के सपने के साथ मध्य प्रदेश कॉंग्रस निकाय चुना में उत्री है लेकिन कॉंग्रस के मुश्किले कम हुनी का नाम नहीं दे रही है मध्य प्रदेश जैसे हालातों से जूच रही महराज जुस्तरकार के सियासी कमासान को रूपने के जिम्मदारी है एमपे के पीशने में कमलनाथ को मिली है लेकिन उनके अपनी प्रदेशनी पार्टी के अंदर हमासान बचा हुआ है निकाय चुनाव से पहले पूरी कॉंग्रेस बिखरती नजर आ रही है हाला कि इस बिखराओ को समेठने के जिम्मदारी कमलनाथ ने पूर्द रुपियें दिक्विजा सिंग तुगी है तिकिन नराज कारेकरताओं को मनाने और बगावत रोपने में कॉंग्रेस नेताओं के मसीरे शुप रही है चिकेट पित्रन के बाद वालियर चंबल में कॉंग्रेस में स्टीफों की जड़ी लग गई है प्रदर्शन सिर्फ वॉल्राय में ही नहीं विदीशा और राजधानी भूपाल जेशय की असपि पर दोलेकर प्रदरशन विदिश्व घौंघर करतायों ने प्रत्याशीओं भूलेकर प्रदर्रशन हो जाएंगे हैं हमारे यहां पर बिल्कुल सही है सब संतोष है यहां पर जो असंतुष्टी है वहां पर भाज़पा के अंदर जितने लोग नारास्थ उनको मना लिया गया है उनसे बात कर दी गई है इसके बाद भी अगर कोई नहीं मानेगा तो कारवाई पाटी करेगी ले जिभारती जनता पाटी को सोचना होगा कि वो दूसरों घरों में देखने के बजाए अपने घर की चिंता कर ले और अपने बागियों को मनाने की कोशिश करेगी हलाकि बगावत तो बीज़पी में भी देखने को मिल रही है लेकिन बीज़पी में नाराज नेताओं और कारेकर्ताओं के सांथ समनवय स्थापत करने का प्रयाज शुरू हो चुका है बीजेपी नेता जहां नेताओं के साथ रहने की अपील कर रहे हैं तो दूसरी तरफ पार्टी से विरोध करने पर कारवाई किये जाने की चितावनी भी दे रहे हैं बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा समेत अन्य नेताओं को उम्मीद है कि पार्टी के कारेकरता और नेता फिर एक साथ होकर कॉंग्रस के खलाफ चुनाव लड़ेंगे बीजेपी कॉंग्रस की इस बगावत के बीज खबर ये भी आई कि भुपाल से आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी ने चुपके से अपना नामंकन वापस ले लिया है जिसके बाद अब लड़ाई बीजेपी और कॉंग्रस के बीच है लेकिन फिल्हाल दोनों दल खुद के कारेकरताओं से लड़ाई लड़ते नज़र आ रहे हैं भरहाल देखना होगा कि क्या वीजेपी और कॉंग्रस के नेता अपने नाराज कारेकरताओं को मुनाने में सफल होंगे या फिर दोनों दलों को ये बगावत हारी पढ़ने वाली है। प्रवकता हैं बीजेपी के सिद्दार सिंग राजावद प्रवकता हैं कांग्रेस को जीतेन जखेट या बरिश्पतकार तीनों मेमानों का भूद बहुत स्वागत है। में लगा हुआ है जिसे नहीं मिला वो नाराज है जिसे मिल गया है वो आज तक दुविदा में रहा कि कहीं उसकी जगे किसी दूसरे को भी फार्म ना दे दिया जाए। पाइटियां भी चाहिए बीजेपी हो या कांग्रेस आखरी मोके तक पृत्यासियों को बदलती रहीं। तो अंदाजा लगाए जा सकता है कि किस तरह से नगरिये निकाय के चुनाव इस परिष्टिती में हो रहे हैं कि दवाव इतना है क्योंकि अगले साल विधानसवा के चुनाव हैं। नाराजगी का भी आलम यह है कि अभी तक लोग कारयाले के सामने प्रतरसन कर रहे हैं, बड़े नेताओं के खिलाब नारेवाजी कर रहे हैं, पाला बदल रहे हैं। हाली में दमों से ख़वर आई कि कांग्रेस के नेताओं ने पाला बदर कर बीजेपी का समर्थन कर दिया इस तरह की ख़वरें दूसरे सेरों से भी आ रहे हैं बीजेपी कह रही है कि वो नाराज नेताओं को मना लेगी जो नहीं मानेंगे उन पर कार्रवाई करेगी ये धमकियां कितना असर करेंगी, ये भी देखने की बात होगी, चुकि जिन लोगों को मना लिया गया, वो आज तीन वज़े तक फार्म बापिस ले चुके, और जो नहीं माने हैं, वो मैदान में डटे हैं, उन्हें मनाने के जतन किये जा रहे हैं, कांगरेश से दिगवे सि से लेके प्रदेश के पदा दिकारी तक कर रहे हैं, बीजेपी सवाल भी उठा रही है, कि जब घर में आग लगी हो, तो जो घर के मुखिया है, वो दूसरी जगे, यानि महराश चले गए, कमलनाज जी, बहाँ पे जिस तरह से राजनेतिक उठा-पटक चल रही है, सिफसे बिधायकों ने बागी तेवर अपना हुए है, उन्हें साधने की कौसिस कर रहे हैं, अपने बिधायकों को मनाने की कौसिस कर रहे हैं, लेकिन मद्द प्रदेश में, जहां निकाय चुना सिरपर हैं, सिद्दार जी आप मुझे सुन पा रहे हैं, अवे जी, आरी है, आपकी आवाज आ रही है, चलिए तकने की खामी की बार जैसे हम थोड़ी देर से जुड़ पाए, सिद्दार जी शुरुआत अब आप सही कर लेते हैं, आपने सुना था, अभी पूर्व सांसत कह रहे थे, कि महराष्ट जा रहा है, नाराज नेताओं को मनाने के लिए कमलनाज जी, और अपना घर समल नहीं रहा है, भार जाना पड़ रहा है, यहां बागी तेवर अपना हुए हैं, आपके प्रत्यासी, आखरी समय तक लोगों के नाम बदले गए हैं, और जो रहे बचे लोग हैं, उन्होंने कॉंग्रेस को समर्थन दे दिया है, और वो कंदे से करना मिला के प्रत्यासी के साथ ताम करने के लिए तयार होगा है। कि दतिया से ख़वर आ रहे है कि कांग्रेस नेतावनों बीजेपी का समर्थन कर दिया है कि देखिए हमारे मानिय कमल नाच्ची ने पहले भी का था जो टिका हुए वो बचेंगे जो विका हुए उनको तो जा नहीं था उसमें हमें कोई गुरेज नहीं है ना उसमें हमें कॉंग्रेस का एक मात तरगेट इस प्रकार से अर्जुन का एक मात रता मचली की आँक उसी प्रकार से हमारा 23 तरगेट और यह रास्ता जो निकाय चुनाव पंचाइट का जाता है हमारा फोकस इस समय पे अपना जा इक बार में कर देते कि तोड़े दोड़े करके जा रहा है कि डिल में क्या है और पीट में क्या है मुझे राम बगल में छुरी सबको नहीं मालूम होता ना जो गांदी बिचार धारा के हैं वहीं बचाइंगे क्योंकि पार्टी के जो मजबूत सिपाई यह जो इस्तम में वहीं बचाइंगे और जिनको जाना जो गोडसे की विचार धारा में जाके समलेत होना है उनके उनके साथ में जो है वह कॉंग्रेस पार्डी उनका सम्मान करती हो करती रहेगी अबे जी वो तो 90% मनाने की बात कर रहे हैं कि 90% मान गये हैं और जो टिकाव विकाव है वो अपके पाले में आラहे हैं असली कंग्रेस बचे गी अब और फीर टेवर अपना वए है प्रवाई में समेधान के साम से पार्टी पर करवाई की जाएगी इसलिए मैं आप से यहीं कह रहा हूं कि यह तो कह रहा है कि असली कॉंग्रेस बचेगी जहां कॉंग्रेस में सपत्पत्र मांगे जाते हों कारकरतां से शपत्पत्र भरवाय जाते हों जहां इतना बड़ा संकट हो विश्वास का वहां कारकरता क्यों ठेकेगा जाएगा जाया रहा है शाहिद आपको मालुम नहीं है आप पहले अबैजी उसको पूरा नहीं बड़ाया है कि आपकी सब्सक्राइब को जिताने की में बड़ाय चीजिता कर देंगे भारती यंता पार्टी में कमल का full guarantee होता है हमारा द्याख्ष होता है हमारा हमारा बूत की समिधी वहां के पन्नापुर मों guarantee लेते हैं भारतियंता पार्टी के चैंडिडेटों का गारंटी लिए बिंड कैलेक्टर ने उस पे चईऐ रोना रोना शुरू कर दिया है रोनोन का कि कंगारन्य शॉल कर दोनों इडल ले रहें दोनों इसे वाल के नेता जी, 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 पैंग जी, सुन पारें, जी, बोले, जी, मूल मुद्दा दोनों दलों में अधिकरत पत्याशियों के खिलाफ हुई बगावत का है, कॉंगरेस में तो एसा होता रहा है, इसलिए कोई आश्चरे की बात नहीं, कॉंगरेस में कई बार बगावत हुई और बागी पत्याशी इस्थानी निकाई के चुनाओं में, पंचायत के चुनाओं में, मिदान में उतरते रहे हैं, लेकिन भाजपा में इस समय जिस तरह की बगावत हुई, वो अपने आपने आश्चरे वाली बात है, और ये आश्चरे उस समय कम हो जाता है, क्योंकि अब भ समस्या भाजपा में इस बार पेदा होकर सामने आई है, दूसरा मुद्दा यह है, कि यह चुनाओं गली महले का कालोनी का वार्ड का चुनाओं है, हर व्यक्ति अपनी राजनेतिक महत्व कांशाओं को परवान चड़ाने के लिए एसे चुनाओं में मिदान में उतरने के लिए लालाइत होता है, दोनों दलों ने क्राइटेरिया बनाए थे, गाइडलाइन बनाई थी कि हम इस गाइडलाइन पर प्रत्याशियों को टिगिट देंगे, लेकिन जब प्रत्याशियों के नाम की वोश्टना हुई, तो मालुम पड़ा कि भाग गाइडलाइन कागज पर सिमट कर रह गई कोई भी दल उस गाइडलाइन का पालन नहीं कर सका दोनों का लक्ष एक है जिताओ चेहरा हो अब यहां विकाओ बाद में हो जाए तो उसकी कोई गैरंटी कोई भी दल नहीं ले सकता है लेकिन हर दलने अपरादी हो 60 साल का 50 साल से ज्यादा उम्र का हो य जो कांग्रेसी आ गए उसके कारण यह सब हालात बन गए बीजेपी में जिस तरह जीतेंजी सवाल उठा रहे हैं और जो गाइडलाइन थी आपकी जब प्रत्यासियों के नाम आए सामने तो धरी के धरी रह गई कागज पर कहा रह गई बरजेश जी वाह यह बार्टियंता पर कि पर्देश जब टिकेट देने वाले भी भाजपा के नेता थे वहाँ कांग्रेस के नहीं आया थे टिकेट देने मैं यह यह आप से कह रहा हूं कि चिनाव की आज 22 तारिक थी तीन बए तक भी फॉर्म जमा होने थे सिंविल दिये जाने थे भार्ट केंता पार्टी ने उसके पहले स्कूटनिंग करकर उन लोगों को जिनको क्यूंकि साड़े छे हजार पांसो साथ पार्शदों पर चिनाव हो रहें ते बड़े संख्या में पूरे प्रदेश में चिनाव हैं तीन हजार सैतालिस इस्तानों पर हैं साड़े छे हजार लोगों के नावों की छटनी करना उनमें जो नाम गलत आये थे उसके अपील कि आपके आपके आदमी है और संभागी समीती बनाई थी नीचे से आ अपील समीती ने प्रदेश में टर्ड़े लिया है यही तो लोग करते हैं कि चिला और संभाग इस्तर की समीतियों का हाथ अपरादियों के साथ था इसलिए उनके नाम कोशिट के लेकिन अभे जी फिर पन्ना में क्यों नहीं बदला एक आदमी को और छोड़ दिया आपने आपने प्रत्यासी बदला अपरादिक प्रेश्ट भूमी वालों को दे दिया आपने पूरा परिवार अपरादी है इंदोर को लेकर तो पुरे प्रदेश में गुंच हुई है इस बदल दिया ना निते ही इंदोर में भी बदले गए और जहां तक दिवे शिंग जी के प् पूट आ जाए उसकी कोई कोई है आपने और हमने देखा है एक सवाल पर जवाब दे लीजिए जो कांग्रेस के लोग आ गए हैं उनके बज़े से यह से हालात बन गए हैं क्योंकि बीज़ेपी में पहली बार एंसा देखने को मिल रहा है जिस पर सब लोग आश्चरी जता सब्सक्राइब कांग्रेस से जो लोग आए इस बज़े से आप क्या इसे हालात बन गया पहले नहीं थे प्रजेश जी मैं आप से फिर कह रहा हूं पूरा लोगतांतिक तरीका से अपनाए गया अपी समीती भी दी गई टिकेट बटने के बाद फिर टिकेट वालों तुर ने टिकेट दिये ग हो गया अब और इससे जादा क्या कर सकते हैं लेकिन सिद्दार जी गवालियर चंबल से तो पूरी फोच चली गई थी बीजेपी में फिर भाग क्यों बागी बचे रह गया आपके जो अब भी बगावत हो रहा है चंबल के पानी में बगावत है बागी बनते रहते हैं वह नहीं कोई सानी ये चंबल का बानी है जिसको पी के सौरी बीर तयार करते हैं वह तो कहीं न कहीं आपकी पार्टी में अन्या तो नहीं हो रहा हुए उनके साथ देखें ये तो पूर विधित था कि सिंधिया की बी टीम एक स्लिपिंग बूर्ड में पड़ी हुई है ये पूर विधित था और इसकी रिपोर्ट बनके तीन-चार माँ पूर मानी कमल नाच जी के पास आ गई थी पर हम वेट और वाच की पॉलसी के तहत इंतियार कर रहे कि यह अपना कप पैतरा बदलेंगे कब क्या करेंगे और वो बात सामने आ गई और यह बात अच्छा है कि अभी निकाई चुनाओं में पंचाई चुनाओं में आ गई क्योंकि अभी 23 में बिदान सबाबी है 24 में लोक सबाबी है जब तक बाहर गारी ट्रक खड़े हुए ह हर कॉंग्रेस कारेयाले के बार वाली चंबल में जितने बैठना है पूरा जितनी जितने बैठना है उसमें बैठके निकल जाए एक बार में भाजपा कारेयाले बिजवा देंगे तो मतलब अभी और भी बचे हुए है और जो आपने आपकी नाराजगी की बज़ेवीत बता रहे हैं वो लोग कि आप एक भाजपा से आए वेक्ति को बिदाएक बना देते हैं उनके घर में टिकेट दे देते हैं और फिर दवा बनाते हैं कि प्रत्यासियों को टिकेट मैं अगरमांव में अलाओ मानी करके और भी मानधी करके और मानी कमनाच जी understand ब्लैक मेल करके और कुछ बनाना चाहते हैं तो मानिय कमलनाच जी अगर इतना ही बड़ा दबाव जेलना होता तो जो तरह सिंदिया कर तभी जेल ले तो सरकार बच जाती है पर सिद्धानतों के वह से कबी भी मानिय कमलनाच जी कोई भी समझ feminism करते हैं कि कि उनकी आस्ता पार्टी के प्रती है उनकी आस्ता कार कला करतां के प्रती है इसलिए मानि कमलनाद जी ने साब गोल दिया ब्लेक मेलिंग बिल्कुल निचलेगी अगर आपको कारे करना आपको संगडन में उससे बड़ी तबज्जो दी जाएगी पर अगर ब्लेक मेलिंग करेंगे तो आप बहल बैठ जाओ एक ठीक है ब्लेक मेलिंग करने वालों को भा दलों को इसका खामे आजा 2023 में उठाना पड़ेगा विदानसवा चुनाओं में जितेंजी जितेंजी क्या इस नाराजगी का खामे आजा 2023 के विदानसवा चुनाओं में उठाना पड़ेगा दोनों राजनितिक दलों को निश्चित तोर पर यह जो चुनाओं है यह 2023 के चु सिंधिया की बी टीम सी टीम डी टीम करते हुए अपने आपके दामन नहीं बचा सकती जब आपको मौलों में सिंधिया की बी टीम है तो आप पहले से एक्षन क्यों नहीं लेते किसका बेटेंड वाच कर रहेते हैं कि विद्रो हो जाए बगावत हो एक पॉलिटिकल माना जाता है लेकिन वे संगठन को खड़ा नहीं कर सके हैं और उसी का परिणाम ये पूरी बगावत के रूप में नजर आ रहा है और कम से कम कांग्रेस को अपने कारकरताओं पे अपने नेताओं पे भरोसा तो करना चाहिए वाराल समय जायत नहीं देता है चर्चा को ये बिराम देंगे आप तीनों मेहमानों का बहुत बहुत धन्यवाद चर्चा में सामिल होने के लिए तो निकाज चुनाओं की डगर भले ही कठिन दिख रही हो लेकिन इसका असर 2023 में भी देखने को मिलेगा क्योंकि ये नाराजगी इतनी जल्दी दूर होने वाली नहीं जिस तरह से दोनों राजनेतिक दल अपने नाराज नेताओं कारकरताओं को मनाने का जतन कर रहे हैं और आखिर में उन्हें चेताबनी धमकी तक जाना पड़ा धमकी तक देना पड़ी कि कारवाई कर दी जाएगी तो अब ये देखना होगा कि इस धमकी का असर क्या होता है यदि बागियों की संख्या जादा रही तो नुकसान उसका 2023 में भी उठाना पड़ सकता है मुद्दा तो है मैं फिला लेतना ही मुझ धमकी तक जाएगी